ये कहानी एक बहुत ही बड़े और खूबसूरत से जंगल की है। इस जंगल में सभी प्रकार के पक्षी रहा करते थे। इस जंगल में एक बहुत ही ज़्यादा समझदार सी मीनू चिड़िया रहती थी। अगर जंगल में किसी भी पक्षी को कोई भी परेशानी हुआ करती थी तो वे सब जंगल के पक्षी मीनू चिड़िया के पास ही अपनी परेशानी लेकर जाया करते थे। मीनू चिड़िया अपनी समझदारी की वजह से ही जंगल के सभी पक्षियों की परेशानियों का हल निकाल दिया करती थी। बस इसी कारण जंगल के सभी पक्षी मीनू चिड़िया की खूब ज़्यादा वाह वाह किया करते थे। उस जंगल में एक Kalu kauwa भी रहता था। वे Kalu kauwa मीनू चिड़िया से तो बहुत ही ज़्यादा जलता था, क्योंकि जंगल के सभी पक्षी उस मीनू चिड़िया की खूब वाह वाह किया करते थे और कालू कौवे को ये बिल्कुल भी पसंद नहीं आता था। फिर एक दिन जंगल में सभी पक्षी एक साथ बैठे बातें कर रहे होते हैं।
अरे पक्षियों, देखो ना, हमारे जंगल में कुछ ज़्यादा ही गर्मी नहीं हो रही है अब।
हाँ हाँ मीनू चिड़िया, ये गर्मी तो बहुत ही ज्यादा हो रही है अब हमारे जंगल में।
हाँ तो पक्षियों, हमारे इस जंगल में कई महीनों से बारिश भी तो नहीं हुई है, इसीलिए तो हमारे जंगल में इतनी गर्मी हो गई है।
पता नहीं बादल भैया को क्या हो गया है, ना जाने वे हमारे इस जंगल में बारिश क्यों नहीं कर रहे हैं।
अरे पक्षियों, लेकिन अब बस बहुत हुआ। अब हम सब पक्षियों में से किसी भी एक पक्षी को जाकर बादल भैया को बोलना ही पड़ेगा कि हमारे जंगल में इतनी गर्मी पड़ गई है और आपने कितने समय से हमारे जंगल में बारिश भी नहीं की है। और हाँ पक्षियों, आप सब पक्षियों में से जो भी पक्षी बादल भैया के पास बारिश का बोलने जाए, वे बादल भैया से पूछ के आए कि वे आखिर कब तक हमारे जंगल में बारिश करेंगे, ताकि हमें पता रहे ना, उससे पहले हम अपने घर भी मज़बूत कर लें।
पक्षियों, अगर आप सब बोले तो क्यों ना मैं जाकर बादल भैया से बात कर लूं। अगर बादल भैया बारिश करने के लिए हाँ कहेंगे तो मैं आप सभी पक्षियों को आकर बता दूंगा कि वे बादल भैया कब बारिश करने वाले हैं। और अगर मैं नहीं आऊं तो आप सब पक्षी समझ जाना कि बादल भैया अभी बारिश नहीं करने वाले हैं। हाँ हाँ सही है कालू कौवे, तुम ही जाकर बादल भैया से बात कर लो।
बस फिर अब सभी पक्षी अपने अपने घर को चले जाते हैं। अब वे Kalu kauwa उड़ता उड़ता बादल के पास आ जाता है।
अरे क्या हुआ कालू कौवे, तुम यहाँ पर क्यों आए हो?
अरे बादल भैया, मुझे जंगल के सभी पक्षियों ने आपके पास भेजा है। हमारे जंगल में बहुत ही ज्यादा गर्मी पड़ गई है, तो हम सब जंगल के पक्षी यही चाहते हैं कि आप जंगल में आकर बारिश कर दे हमारे।
अच्छा अच्छा कालू कौवे, अगर तुम्हारे जंगल के सभी पक्षी ऐसा ही चाहते हैं तो ठीक है। तुम एक काम करो, तुम अपने जंगल के सभी पक्षियों को जाकर बता दो कि बस एक ही दिन गुजरने के बाद मैं अगले दिन सारे ही बादलों को लेकर तुम्हारे जंगल में आ जाऊंगा, तो सभी पक्षियों को तुम पहले ही बता देना। और हाँ, मैं बहुत सारे बादलों को लेकर आऊंगा तो बारिश भी बहुत ज़्यादा तेज़ होगी, इसीलिए तुम सब पक्षी पहले ही अपने अपने घर मजबूत बना लो।
अच्छा अच्छा, ठीक है ठीक है बादल भैया, मैं अभी जाकर जंगल के सभी पक्षियों को बता देता हूँ।
फिर अब वे Kalu kauwa अपने घर में आ जाता है और अपने घर में बैठा सोच रहा होता है।
मेरे पास ये बहुत ही ज्यादा बढ़िया मौका है उस मीनू चिड़िया से बदला लेने का। क्यों ना मैं जाकर सभी पक्षियों को ना बताऊं कि एक दिन गुजरने के बाद इस जंगल में बहुत ज्यादा तेज बारिश होने वाली है, और मैं अपने लिए एक लकड़ी का मजबूत सा घर बना लेता हूँ। फिर कल जब बारिश में किसी भी पक्षियों के पास घर नहीं होगा तो फिर मैं देखूंगा कि वह मीनू चिड़िया किस तरह से सभी पक्षियों की परेशानी का हल निकालती है।
फिर अगले दिन वे Kalu kauwa अब अपने लिए लकड़ियों का घर बना ही रहा होता है कि वे मीनू चिड़िया उस कालू कौवे के पास आ जाती है।
अरे क्या हुआ कालू कौवे, क्या बादल भैया ने बता दिया है कि वे कब बारिश करने वाले हैं?
अरे नहीं नहीं मीनू चिड़िया, अभी बादल भैया ने नहीं बताया है कि वे कब हमारे जंगल में बारिश करेंगे। मैं कल उनके पास गया था तो उन्होंने मुझे कहा था कि वह जब बारिश करेंगे तो वह उससे एक दो दिन पहले ही हमारे जंगल में संदेशा भिजवा देंगे।
अच्छा, तो फिर कालू कौवे तुम ये अपना नया लकड़ी का घर क्यों बना रहे हो?
अरे नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है मीनू चिड़िया, वो तो मेरा पुराना वाला घर बहुत ही ज्यादा खराब हो गया था, इसीलिए मैंने सोचा फारिग बैठा हूँ तो अपना नया घर बना लेता हूँ मैं।
अच्छा अच्छा, फिर ठीक है कालू कौवे, चलो अब मुझे भी देर हो रही है, मैं अपने घर जा रही हूँ।
ऐसा कहकर वे मीनू चिड़िया भी वहां से चली जाती है।
अब थोड़ी ही देर में उस कालू कौवे का पूरा लकड़ी का घर बनके तैयार भी हो जाता है। फिर एक दिन गुजरने के बाद अब जंगल में काफ़ी ज़्यादा तेज़ बारिश शुरू हो जाती है। जंगल के सभी पक्षी अपने अपने घरों में बैठे होते हैं।
अरे ये अचानक से जंगल में इतनी तेज बारिश कैसे शुरू हो गई है?
अरे ये सब क्या हो गया है? बादल भैया ने बिना बताए ही हमारे जंगल में बारिश कैसे कर दी है?
ये जंगल में इतनी तेज बारिश कैसे शुरू हो गई है? बादल भैया ने हमारे साथ ऐसा क्यों किया है? अगर ये बारिश ऐसे ही होती रहेगी तो हम सब जंगल के पक्षियों के घर तो टूट जाएँगे।
हम सब जंगल के पक्षियों के घर तो बहुत ही ज़्यादा मज़बूत नहीं है, वे सब थोड़ी ही देर में टूट जाएँगे और वह Kalu kauwa तो अपना नया घर बना के आराम से बैठा होगा अपने घर में।
बस अब उस तेज़ बारिश के कारण जंगल के सभी पक्षियों के कच्चे घर पानी में टूटकर बह जाते हैं। अब सभी पक्षी उस बारिश में एक दरख्त पर जमा हो जाते हैं।
अरे पक्षियों, अब हम एक काम करते हैं, हमारे जंगल में जो एक गुफा है, हम उस गुफा में चल देते हैं।
हाँ हाँ भाई, बारिश बहुत ही ज़्यादा तेज हो रही है। चलो चलो पक्षियों, जल्दी से उस गुफा में चलो।
हाँ पक्षियों, वरना इस तेज बारिश में तो हमारी तबीयत खराब हो जाएगी।
बस यही सोचकर अब वे जंगल के सभी पक्षी उस गुफा में आ जाते हैं।
अरे पक्षियों, कोई जाकर बादल भैया से पूछ कर तो आए कि आखिर बादल भैया ने हम सब पक्षियों के साथ ऐसा क्यों किया।
अरे पक्षियों, आप सब लोग बिल्कुल भी परेशान ना हो, मैं अभी जाती हूँ और बादल भैया से पूछ कर आती हूँ।
फिर मीनू चिड़िया अब काफ़ी गुस्से में बादल के पास आ जाती है।
अरे बादल भैया, आपने हमारे साथ ऐसा क्यों किया? हम सब पक्षियों ने आपका क्या ही बिगाड़ा था?
अरे क्या हुआ मीनू चिड़िया, क्या बोले जा रही हो तुम?
अरे हम सब जंगल के पक्षियों को बगैर बताए ही आपने हमारे जंगल में बारिश कर दी है। आपकी इस तेज बारिश के कारण हम सब जंगल के पक्षियों के घर भी टूट गए हैं। अब तो हमारे पास रहने की भी कोई जगह नहीं है।
मगर मीनू चिड़िया, मैंने कल उस कालू कौवे को बोला तो था कि मैं एक दिन गुजरने के बाद इस जंगल में आकर बारिश कर दूँगा।
अरे पर उस कालू कौवे ने हम सब जंगल के पक्षियों में से किसी को भी नहीं बताया है और खुद तो उसने अपना लकड़ी का नया घर बना भी लिया है। अब वो उसमें आराम से रह रहा है।
मीनू चिड़िया की ये बात सुनकर तो उस बादल को बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और वे बादल गुस्से में ही मीनू चिड़िया के साथ उस कालू कौवे के घर के पास आ जाता है। अब वे बादल गुस्से में ही उस कालू कौवे के घर के ऊपर बिजली गिराकर उस कालू कौवे का घर भी पूरा तोड़ देता है।
अरे बादल भैया, क्या हो गया है आपको? आपने मेरा घर क्यों तोड़ दिया है?
अरे कालू कौवे, तुमने हम सब पक्षियों को झूठ क्यों बोला था कि तुम्हें बादल भैया ने बारिश करने का बोला ही नहीं है, जबकि बादल भैया ने तुम्हें सब कुछ बता दिया था। अब इसीलिए ये तुम्हें तुम्हारी गलती की सजा ही मिली है। अब तुम इस बारिश में ही रहोगे। हम सब जंगल के पक्षी तो इस बारिश से बचने के लिए जंगल की गुफा में रह रहे हैं, लेकिन हम सब जंगल के पक्षी अब तुम्हें उस गुफा में आने भी नहीं देंगे। तुम इस बारिश में ही रहोगे जब तक ये बारिश हो रही है।
बस फिर अब उस कालू कौवे को वे पूरी बारिश उस जंगल में एक दरख्त पर ही गुजारनी पड़ती है और दूसरी तरफ अब वे सब जंगल के पक्षी उस गुफा में आराम से रह रहे होते हैं। इस कहानी से हमें प्रेरणा मिलती है, हमें किसी के साथ गलत नहीं करना चाहिए। एक जंगल में एक मीनू चिड़िया रहा करती थी। मीनू चिड़िया के घर के बाजू में ही एक Kalu kauwa अपने घर में रहा करता था। इस जंगल में सभी पक्षी एक दूसरे पर बहुत ज़्यादा भरोसा किया करते थे और जंगल के सभी पक्षी मीनू चिड़िया को बहुत ही ज़्यादा पसंद किया करते थे। जंगल के सभी पक्षी मीनू चिड़िया की हर बात सुना करते थे और उसे समझा भी करते थे। उस जंगल में सभी पक्षियों के घर पर रोज सुबह एक चील दूध देने के लिए आया करती थी। फिर ऐसे ही एक दिन वे मीनू चिड़िया अपने घर में बैठी दूध आने का इंतजार कर रही होती है।
अरे क्या हो गया है आज इस चील को? ये चील अभी तक दूध देने के लिए क्यों नहीं आई है? आज तो बहुत ही ज्यादा देर हो गई है। वैसे तो रोजाना ही वे चील सुबह सुबह ही दूध देने के लिए आ जाती है, पर आज तो आई ही नहीं है चील। चलो मैं एक काम करती हूँ, मैं जाकर कालू कौवे भैया के पास पता करती हूँ, क्या पता उनके पास वे चील दूध देने आई हो।
फिर यही सोचकर वे मीनू चिड़िया अब कालू कौवे के घर पर आ जाती है।
अरे क्या हुआ मीनू चिड़िया, तुम्हें मैं आज अपने घर के आगे सुबह सुबह कैसे देख रहा हूँ? कहीं तुम तो आज चील की जगह पर दूध देने नहीं आ गई हो?
अरे नहीं नहीं कालू कौवे भैया, मैं कोई दूध देने वाली थोड़ी हूँ। आपको क्या हो गया है? मैं तो आज आपसे बस यही पूछने आई थी कि आज आपके घर पर वे चील सुबह दूध देने आई थी कि नहीं?
अरे नहीं भाई नहीं मीनू चिड़िया, वे चील तो आज मेरे घर पर भी दूध देने नहीं आई है।
फिर ऐसे ही थोड़ी देर में सभी पक्षी कालू कौवे के घर पर आ जाते हैं।
अरे मीनू चिड़िया, तुम यहाँ पर क्या कर रही हो?
अरे Kabootar भैया, मुझे लगता है ये मीनू चिड़िया भी यहाँ पर वे दूध वाली चील का ही पूछने के लिए आई होगी।
अरे पक्षियों, इसका मतलब है आज पूरे ही जंगल में किसी भी पक्षी के घर पर दूध नहीं आया है।
फिर ऐसे ही थोड़ी देर के बाद उन सब पक्षियों के पास वहाँ पर वे चील आ जाती है।
अरे क्या हुआ भाई चील, आज तुम इतनी देर से क्यों आई हो?
अरे चील, तुम्हारे हाथ तो खाली है, क्या आज तुम दूध नहीं लाई हो हमें देने के लिए?
अरे अच्छा हुआ पक्षियों कि आज आप सब लोग यहाँ पर साथ मिल गए हो मुझे। मैं यहाँ पर आप सभी पक्षियों को एक बात बताने के लिए आई हूँ। मेरा बहुत ज़्यादा नुकसान हो गया है मेरे कारोबार में। आज से मैं आपके जंगल में दूध नहीं दूँगी। आप लोग किसी और दूध वाले को देख लो।
अरे चील, ये क्या बात है? ये अचानक से तुम हमें ऐसा कैसे बोल सकती हो?
हाँ भाई चील, ये Kabootar भैया ठीक कह रहे हैं, तुम तो इस तरह से हमें धोखा दे रही हो।
बस आप सब पक्षी अब मुझे माफ़ कर दीजिए, लेकिन जो भी सच था मैंने अब आप सबको वे बता दिया है। अब मैं जा रही हूँ।
ऐसा कहकर वे चील वहाँ से चली जाती है।
पक्षियों, ये तो बहुत ही ज्यादा बड़ा मसला हो गया है, अब हम लोग क्या करेंगे बिना दूध के?
हाँ हाँ मीनू चिड़िया, पता नहीं अब रोज सुबह कौन हमें दूध ला कर दिया करेगा।
अरे लेकिन पक्षियों, अब हम क्या कर सकते हैं? वैसे भी हम कुछ नहीं कर सकते अब इसमें।
पक्षियों, अब तो हमें किसी और दूध वाले को ही ढूंढना पड़ेगा।
पक्षियों की ये सारी बातें सुनकर वे Kalu kauwa सोच रहा होता है।
अरे ये चील की वजह से तो सच में सभी पक्षी बहुत ज्यादा परेशान हो गए हैं। सभी पक्षियों को दूध पीने की भी आदत लग चुकी है। अब मैं एक काम करता हूँ, मैं ही सभी पक्षियों को कहता हूँ कि कल से मैं ही इन्हें दूध बेचा करूँगा। अब मैं ही जंगल के सभी पक्षियों को रोज सुबह दूध देने की जिम्मेदारी ले लेता हूँ। मैं रोज जंगल के बड़े बाजार से जाकर दूध ले आऊँगा और फिर उस दूध के अंदर खूब ज्यादा पानी मिलाकर पक्षियों को बेचूंगा। इससे तो मेरा बहुत ही ज्यादा फायदा होगा। वाह वाह कालू कौवे, तेरे दिमाग की तो दाद देनी पड़ेगी। क्या उपाय ढूंढा है। अब देखो मेरे पास तो दाने ही दाने होंगे, अब मैं भी अमीर हो जाऊंगा।
अरे क्या हुआ कालू कौवे, तुम भला इतनी देर से क्या सोच रहे हो?
अरे पक्षियों, मैं तो बस यही सोच रहा था कि मैं अब आप सबके घर पर रोजाना दूध बेचूं, लेकिन अगर आप सब लोग इजाजत दें तो ही मैं आप सबके घर दूध बेचने आ सकता हूं। इससे आप सबका मसला भी हल हो जाएगा और तो और मेरा थोड़ा मुनाफा भी हो जाएगा दूध बेचकर। वैसे भी देखो ना पक्षियों, अब हम सबको दूध पीने की आदत लग चुकी है। अब अगर रोज सुबह हमें दूध नहीं मिलेगा तो हमारा दिन भी अच्छा नहीं गुजरेगा। अब हमें दूध तो रोजाना चाहिए ही होगा। इसीलिए मैं चाहता हूँ कि अब मैं ही रोजाना आप सबके घर पर सुबह दूध बेचूं।
अरे वाह वाह कालू कौवे, ये तो बहुत ही अच्छा हो जाएगा फिर।
हाँ भाई हाँ पक्षियों, ये तो मसला ही हल हो गया है। हाँ लेकिन कालू कौवे, अब तुम ये दूध बेचने की ज़िम्मेदारी ले ही रहे हो तो फिर तुम अपना काम ईमानदारी से करना।
अरे हाँ हाँ मीनू चिड़िया, मैं बहुत ही ज्यादा ईमानदार हूँ। मैं बिल्कुल भी बेईमानी नहीं करूँगा। मैं सभी पक्षियों को अच्छा दूध दूँगा।
बस फिर अब सभी पक्षी अपने अपने घर चले जाते हैं। बस अब अगली सुबह से उस कालू कौवे ने जैसा सोचा होता है वह वैसा ही करता है। कालू कौवा दूध में खूब सारा पानी मिला देता है। दूध में पानी मिलाने के बाद अब वे कालू कौवा जंगल के सभी पक्षियों को दूध जाकर बेच देता है। बस फिर ऐसे ही कुछ ही दिनों के बाद मीनू चिड़िया के पास जंगल के सभी पक्षी आ जाते हैं।
अरे पक्षियों, क्या हुआ है? अचानक से आप सभी पक्षी मेरे घर पर क्यों आ गए हो?
अरे मीनू चिड़िया, हम सब पक्षी तुमसे ये पूछने के लिए आए हैं कि तुम्हारी तबीयत तो कहीं खराब नहीं है।
हाँ मीनू चिड़िया, कुछ ही दिनों से हम सब जंगल के पक्षियों की तबीयत बिल्कुल भी ठीक नहीं है।
अरे मीनू चिड़िया, पता नहीं जंगल के सभी पक्षियों की एक साथ तबीयत क्यों खराब हो रही है।
हाँ लेकिन पक्षियों, मुझे तो ऐसा लगता है कि हमने जब से उस कालू कौवे से दूध लेना शुरू किया है, तभी से हम सब पक्षियों की तबीयत खराब होने लगी है।
अरे लेकिन अब मीनू चिड़िया, हमें कैसे पता लगेगा कि हमारी तबीयत उस कालू कौवे के दूध से ही खराब हो रही है?
हाँ मीनू चिड़िया, अब हम ऐसे ही उस कालू कौवे के ऊपर इल्ज़ाम भी तो नहीं लगा सकते हैं ना। अरे पक्षियों, अब मेरे दिमाग में एक बहुत ही ज़्यादा बढ़िया उपाय है। अब कल मैं उस कालू कौवे के सुबह सुबह हम सबके घर पर दूध देने से पहले ही उसके घर के बाहर खिड़की से झाँक कर देखूँगी कि आखिर वे कालू कौवा दूध के साथ क्या कर रहा है। अगर वे कालू कौवा दूध के साथ कोई गड़बड़ कर रहा होगा तो हम उसे वहीं पकड़ लेंगे।
अरे हाँ हाँ मीनू चिड़िया, ये तो बिल्कुल ठीक रहेगा, तुम ऐसा ही करो।
फिर अगली सुबह ही वे मीनू चिड़िया कालू कौवे के दूध देने से पहले ही उसके घर के बाहर खिड़की पर बैठ जाती है।
अरे मैं जल्दी से दूध में ढेर सारा पानी मिला लेता हूँ, फिर जंगल के सभी पक्षियों के घर पर जाकर दूध भी देना है मुझे।
बस फिर क्या था, वे मीनू चिड़िया उस कालू कौवे को दूध में पानी मिलाते हुए देख लेती है। अब जंगल के सभी पक्षी और मीनू चिड़िया उस कालू कौवे को एक जगह पर बुला लेते हैं।
अरे पक्षियों, हम सब लोग बिल्कुल सही सोच रहे थे। ये कालू कौवा दूध में पानी मिलाकर हमें बेच रहा था। इसी कारण तो हम सब जंगल के पक्षियों की तबीयत खराब हो रही थी।
अरे नहीं नहीं पक्षियों, ये क्या बोल रही हो मीनू चिड़िया? मैंने आज ऐसा कुछ भी नहीं किया है।
अरे कालू कौवे, बस तुम चुप करो अब। मैंने आज अपनी आँखों से ही तुम्हें दूध में पानी मिलाते हुए देखा है।
कालू कौवे, तुम हम सब जंगल के पक्षियों के साथ ऐसा करोगे, हमने सोचा भी नहीं था।
पक्षियों, अब हम सब इस कालू कौवे से बिल्कुल भी दूध नहीं लेंगे।
अरे लेकिन पक्षियों, इस कालू कौवे को भी इसकी गलती की सजा तो मिलनी ही चाहिए। इसकी वजह से हम सब पक्षियों की तबीयत खराब हो गई।
हाँ हाँ मिट्टू तोते, तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो। इस कालू कौवे को तो ज़रूर सजा मिलनी चाहिए। पक्षियों, अब हम सब मिलकर इस कालू कौवे को अपने जंगल से बाहर निकाल देते हैं। अगर ये कालू कौवा कभी हमारे जंगल में दिखेगा तो हम इसे खूब मारकर भगाएँगे।
बस ऐसे ही वे सब जंगल के पक्षी उस कालू कौवे को जंगल से बाहर निकाल देते हैं।
पक्षियों, अब आप सब लोग परेशान मत हो। मैं दूसरे जंगल जाकर किसी ईमानदार दूध वाले को जाकर इस जंगल में भी दूध देने का बोल दूँगी।
बस अब ऐसे ही उस कालू कौवे को भी अपनी गलती की सज़ा मिल जाती है और दूसरे जंगल से अब रोज़ाना एक नई चील सभी पक्षियों को दूध देने के लिए आया करती थी। बस ऐसे ही अब जंगल में सब कुछ ठीक ठाक हो जाता है और जंगल के सभी पक्षी दोबारा से खुश रहने लगते हैं। तो प्यारे दोस्तों, हमें इस कहानी से प्रेरणा मिलती है कि हमें गलत कामों से दूर रहना चाहिए, क्योंकि गलत कामों का गलत ही नतीजा निकलता है।